यो what's up guys कैसे आप सोभी लोग welcome back to another gameplay video तो आज हम लोग के जा रहे हैं house flipper तो जैसे कि आप लोग को पते है कि इस game में हमें बहुत सारा civil walk करना होता है मतलब पुराने घटिया से कच्छे से घर को लेकर उसे एकदम नया जैसा सुन्दर घर बनाना है जिस काम को करने के लिए हम game का new part आ चुका है यानि game में और भी काफी सारी नहीं चीज़े आ गई है let's go चलते है अपनी job पे बठा उससे पहले एक छोटा सा request मुझे मालूप है आप में से बहुत सारे लोग चैनल पर नहीं है जो कि वीडियो देख रहे हैं यह तुम graph देख रहे हो इस graph का मतलब है कि इतने परशन लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं और सिर्फ इतनों नहीं सब्सक्राइब कर रहे हैं क्या क्या कर रहे हो जल्दी से जाओ नीचे प्यारा सा बटान आ रहा है सब्सक्राइब का उसा दबा दो let's go आजो वीडियो में और मैं चुका हूँ एक बहुती फुल घर हुआ करता था बट अभी घर एकदम कबाड़ा हो चुका है एक बारी देख रहो इसके सारी लकडियां टूट टूट के गिर रहे हैं उपर से यहां पर इधर देखो इस प्रे मार हो है किसीने दिवार पे पेंट वेंट करना पड़ेगा और इधर की तो खिड़क मचा हुआ है घर के अंदर एक सिकिन यार मुझे तो ऐसा लग रहा है कि इस घर को साफ करने में मेरा पूरा पूरा एक हफ्ता चले जाएगा बट हमें काम करना है क्योंकि जिस बंदे का यह घर है ना वह कुई बहुत ही जादा अमीर बंदा है और वह इस काम के हमें बहुत सारे पैसे देने वाले है मतलब तुब कुद देखो उसका यह जो घर है ना किसी एक ब्राइवेट इस फॉद्वेयर बंदे कि आँ तो आज इसको मोग पुरा चमकाने वाले हैं ऑड़े करते है थोड़ा बाहर से इधर बहुत ज़ादा कूड़ा पढ़ा हुआ कोड़े के बैक्स हैं, जिन बैक्स को मैं उठाकर शाय से इस डस्ट्विंन में डाल सकता हूं, येस, तो यहां से हमें सफाई करना शरू करना है, बठाँ यार, बाहर की सफाई ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, पहले घर को अंदर से कितना बड़ा और कितना गंदा है दर्वासा कुल यह देखो इतना कुड़ा है दर्वासा भी नहीं खुल रहा वाई इसको भाइश को मैं यहां से फैक सकता हूं क्या यह हो यह पैक सकता हूं बस थाकत थोड़ी सी और लगाने है आज तुआ ये बास्केट करने हैं अब है लेस्स गो नहीं हुआ चलो कोई बात नहीं अभी दर्वाजा खुल जाता बट अभी नहीं खुला रुको में पास काफी सारे टूल्स है इसके इंदर तो इसके तुरू मैं इसमें कुड़ा डाल सकता हूं उठा उ पुराना पेंटिंग है ये डेकोरेशन में अच्छा तो लगे है इसलिए से बेच दो उपर भी एक मस को यह आइटम है सब बेच डालूंगा मैं इधर देखो बाई कितना जादा घटिया गर है फ्लोर का काम करना पड़ेगा ये इधर का दिवार टूट गई है ये देखो इधर की दिवार भी दुबारा बनानी पड़ेगी यहाँ पर डाइनिंग टेबल है ये भी गंदा हो चुक है मेरे को तो ऐसा फील आ रहे है कि इधर ना वो बंदा पार्टी करके गया है उपर उन्होंने वहाँ पर कोल्डरिंग उचा लिया है पूरे में गंद मचा के वो बाहर वाले रूम में यहाँ पर सोफा है और सोफे के साथ साथ एक बड़ा सोफा है कैबिनेट है प्लैंक्स है फाल तूगे एक छोटा टेबल है सब सब बिग जाएगा थोड़ा बहुत पैसा मिलता है इनका यह घड़ी फिर भी ठीक लग रही है पर इसमें काटा ही नहीं है हट नहीं लगाएंगे हम चलो भाई जितनी भी टेबल सारी चीज़े बिग सकती थी मैंने बेच दिया यहाँ पर लेकिन एक सब तो रही गया पूरा डाइनिंग टेबल बचा पड़ा है वाई अभी तो पेसिकली ना यहाँ पर हमें टास्क भी दिखा रहा है कि यह अरे नहीं यह गंद नहीं है कुछ है ऐसा लग रहा है वो गिर गया उसकी मिट्टी है गाएं का गोबर मत समझो यह साफ पी नहीं हो रहा भाई वैक्यूम क्लीनर से एक मिनेट इस पर कपड़ा मारू गया मारो कपड़ा मारो अरे नहीं कपड़े से तो जमीन साफ हो गई गिर रखे थे यह भी बेशते हैं तो ग्राउंड फ्लोर मैंने बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया है मतलब इतना ही था ना ग्राउंड फ्लोर में को पता नहीं है कितना है मैं चीज़े बेचने तो लगया एक पुरा घर तो घुमकिया हूं यहां पर क्या है इसके अंदर क भाई दस गुना ज्यादा गंद मचा हुआ है बैड है उस पर गद्दा ही नहीं है चुए खा गए गया इस तरफ में बालकनी भी है भाई को साफवा अपना बैठा हो घर में बहुत बचने वाली है बहुत ज्यादा गंद है और बहुत बड़ा घर है यह देखो बाई उप यह किचन में तो बहुत सारा इटम है जो बिख सकता है बाकी सारे ट्रैश है इसके अंदर डालते बैलन बिखेगा क्या बैलन बिख जाएगा यह लोग रोटी से केंगे ओके तो ग्राउंड फ्लोर को मैंने बहुत अच्छे से क्लीन कर दिया है बस यहां पर एक थोड़ा स मैं बैगा सबको पहले इस वाले ट्रैश के अंदर डालो वह कितनी जगा वाई यह लो पांच एड़ल खतम ही नहीं हो रहे है देखो आई इंफानाइट स्टोरेज के अंदर बस डालते जाओ चलो गाइस वापिस दलते हैं घर के अंदर और अंदर की सफाई हम लोग एक से टेबल बिग जाएगा और यह एक दम कर दे रहा है मतलब ऐसा थोड़ी पहले एक कमरा हम साफ करा शूरू कर दो फिर दूसरे कमरे में इसे नहीं होते काम पहले पूरा घर कुन ओए candy का बाद घर का काम शुरू होगा फिर नया फर नीचर आएगा और धाट सिट खतम अगर मैं फ्लोवाइस चलूँगा तो सारा कम बड़े तरीके से होगा तो यह पॉट सीट पर तो बहुत समान है यह बैट गया टेबल क्या पियानो भी घटी ऐसा पड़ा हुआ था यह भी गया मचलिया मचलिया साव है अंदर वाले कमरे में बहुत कुछ है कैबिनेट वगरा निउस पेपर राइडियेटर ओल्ड और और यह भी निउस पेपर जार भी है जार भी बिकेगा अंदर बाट्टा भाई इतना बड़ा वह भी बेच दिया लोगा इस लेट को जितनी देता हूं पोस्टर हैं पेपर इतनी स्पीड में काम कर रहा है कि ऊपर और फ्लोर में दो गुना जादा गंता लेकिन फटा-फट से क्लियर कर दिया पता भी नहीं जला बालकनी में बहुत कुड़ा यह भी बचा हुए तो यहां पर प्लैंक्स वगेरा पतिया वगेरा बत सकती है में दिखनी जाफ मेरे में तो सब कुछ क्लीन है यह बात्रूम में भी सब कुछ ओ बात्रूम में एक हारा पड़ा हुआता है यह ते टॉबलैकल यह प्लैंक है इधर अच्छा जमीन पर ब्लैंक है अभी सारा घर फॉरा पुरा च्छे सेक्दम क्लियर हो चुका है के बाद हमें करना है clean और एक सब्सक्राइब करने के लिए हमारे पास है जिसको शायद से वाल पर मारके इसके stains अटा सकता हूं दाग दब्बे सारे एक दम clear हो जाएंगे क्योंकि हम नया पैंट शायद नहीं करेंगे हमारे पास budget बहुत कम है तो कम से कम पैसा लगा के जाएज जादा profit निकालना है यहीं इस गाम तो करना है साथ के साथ पैसा बहुत कम यूज करना है तो यहां पर जादा गंदी हो रही थी जो कि पाई पेंट करने की ज़रूती नहीं वाइट हो गया विंडव यहां पर बहुत गंदी हो रही है विंडव भी मैं कर सकता हूं मेरे बास brush लीन करने के लिए तो इसे एक दम करना है रब करना है यह जाएगा यह एक विंडव ओर ऊगई जादा गंदा है जैसी बोलने लगता है एक बोल और नसर आती है यहां पर अभी बचा हुआ था काम थोड़ा सा इधर है स्टेंस है यहां बहुत इक बारी चेक करूंगा तब मैं बोलूगा अभी भी दिखा रहा है 56 है 44 में कर चुका हूं ओ अच्छा जमीन पे हैं बहुत सबसे ज्यादा डिर्टीस वॉल यही थी यह एकदम बढ़िया क्लीन हो चुका है यह मस्त कपड़ा खतम ही नहीं हो रहा बस क्लीन करते ही जा रहा है चलो भाई लेट्स को शाद से मैंने सारे स्टेंस क्लीन कर दिया है एकाथ हो सकता है कहीं बच गया बढ़ चेक कर लेता ह हां हो गया अब बस वैक्यूम क्लीनर के तो यह डर्ट उठाने मैंने देख ली यह यह पर यह पड़िया यह वैक्यूम क्लीनर से सारा जागा कोई काच तूटके गिरे गया आजब सारा कलेक्ट हो गया भार वाले रूम में उत्तेरी इदर तो पहुत स्टेन है नहीं सारा से उठा लेता हूं मैं इसको उपर उपर से आ जाएगा बहुत कुड़ा इदर गिरा हुआ है बालकनी में बहुत सारी लीव्स किरी है यह बस यह वाला जो वूड है यह खराब ही हो गया तो मुझे यह आपन नए आलाके लगाना पड़ेगा बस अंदर में थोड़े बहु पूर एकदम चमका दिया है यह थोड़ा से रह गया था इदर चलो तो टॉफ लोर पूरा एकदम बढ़िया हो चुका है इसके अंदर अब आ रहा है कि हमें बस चीजे खरीद खरीद के यहां पर लगानी है चुकि मैं एकदम लास्ट में करूंगा पूरे घर का एक साथ ब ने बातरूम का विंडो ध्यान ही नहीं दिया में रेकर विंडों कर दिया था बातरूं कर रहे था चलो विंडों पूरा एकदम नया जासते देखेगा टेंशन मतलो यह लो बढ़िया दरवाजा करो बंत अब भाई जहां देख रहों वहां गंदगे साच में बहुत गंदा दयार है गरोर में बहुत तेज साफ कर रहा हूं चलो अभी आ चुके हैं ग्राउंड फ्लोर पर यह एंट्रेंस यहां से क्लीन करते हूं चलते हैं सबसे पहले काम करता हूं जितने स्टेंस है ना यही लगता है जो रहता था कुकिंग तो बिल्कुल ही नहीं करता था बर मंगा तक आसे था इसका आइलेंड पर कहां से हो रहा है वह हमारी है अभी मुझे यह काम करना है से कंपलीट करते हैं बचें सारे टॉप वाले एरिया से बीचमगाते हैं यह टॉप पे गंद हुआ कैसे इससे में को समयन नहीं आ रहा शैंपिन गोली दीका उपर कर गें इतनी उपर कैसे गंदीगी मच रही है हाँ इधर तो वह गया यह वाला रूम भी हो गया चेक कर ले तो एक बचा हुआ दिख रहे हैं इधर तो फिलाल नहीं दिख रहा जमीन पर हो सकता है एक बार को नही अब जितना भी यह वाक्यूम क्लीनर वाला काम है से खतम करते हैं बहुत सारा कांच वास तूटकी किरा हुआ है इसारा उठागे बरना वाई उपर कम था इधर फैला बढ़ा हुआ है फ्लोर और बात्रूम बात्रूम में बचा हुए बाइब काफी काम तो यहां पर तो इसे कर देते हैं फुल स्पीड में सारे गाम हो रहे हैं तीन से चार विंडों क्लीन कर दी अभी एक यह बची है यह वाली साइट गंदी तो दो इबार करना पड़ेगा ठीक है छोटी भी चमक जाएगा इसके बाद पूरा पूरा घर अंदर से पूरा चमक गया भी बस दि कर रहा था यह कैसे रह गया अब एक सेकिंड यह सब तो मैंने बेचा ही नहीं मुझे भी आद आया कि इधर भी काफी कुड़ा था तो वाशिंग अरिया में कुछ नहीं करना इसका दरवाजा बंद कर देता हूं बाकि जो एक स्टेन रह था यहां पर वाला इसके बाद मारना यह देखो यहां पर थोड़ा सा रह गया था इस वैसे दिखा रहा है कि कुछ रह रहा है अभी सब हो चुका है अब बस यहां पर चीज़े खरीट-खरीट के लगानी है हमने काम कर दिया है बट साथ के साथ मैं यह दिखा रहा है कि जो ब्लॉक्स है ना 121 पता नहीं हो गया एरिया कि मुझे तोड़ना है वैसे यह वह खराब हो ही रखा है तो शाइसे तोड़ के खुला पाटीशन ही कर दें हम लोग पाटीशन नहीं अभी जो किचन आज कल ओपन किचन होते हैं थोड़ा वह कॉंसेप्ट है जितनी भी फालतु वह लाए इसे तोड़ देत हो गया होगा अभी देखो भी वह नहीं कह रहा है कुछ भी तोड़ने के लिए अभी सीधार रहा है ब्लॉक्स 36 मतलब में 36 ब्लॉक्स लगाना है यहां पर यह देखो यह जो वाल टूटीव है यहां पर लगेंगे उससे पहले जो कूड़ा उड़ा यहां कि रहोते हटा द को भाइब बहुत बहुत इस सी कर रहे है तो मज़ा को रहा है बंगी मश्त है अभी तोड़ी से अलग दिख रहे है पड़ जब पेंट कर देंगे तो यह एक्ड़न मंश्मर्ज हो जाएगी अपने next task के हम यहां पर पेंट करना है स्यान और ग्रेंट करने के लिसमें आपे इसको वेट उधर की निया ठानी ती वो ठीक है एक सब्सक्राइब करना है यह देखो मुझे अब यहां पर नया वुड पैनल तो पहले खरीद थे हैं पता नहीं कितने क्या रहे है यह लिया ओ फ्री मिल रहा है तो यह उठाते हैं यहां पर दिखा रहा है यहां पर दिखा रहा है हमने 89 ब्लॉक्स करें अभी 345 ब्लॉक्स ओर है इधरी क्या पूरे घर के तोड़ी करूंगा वाई अच्छा नहीं वेट यह देखो ना कि इतनी घटिया हो रखिया यह वाल यह तो बहुत गंदी है तो इस करतें हैं यहां सले कर यहां तक सारा भाठा यह ही है यह बहुत खराब दिख लग फ चोड़ा निगल ही है यह प्र जीया में जो साइड वाल में वूट लगा हो था यह तो बहुत ही गंदा था यह भी हो गया अब लास्ट यहां पर बचाए थोड़ा सा इसको सिलेक करके यह भी करते हैं मज़ा तो आता है घर रेनोवेट करने में मतलब कभी-कभी हमेशा थोड़ी तोड़ी अभी वूट उठाते ह आसे सारी भरना शुरू करते हैं इसके इंदर अभी फ्लोर जो है बिल्कूल बढ़िया दिखने वाला है बाकि वाल पे मुझे पेंट करना है मैं शायद से डायरेक पेंट भी कर सकता हूं अब अगर वुट पैनल लगाऊंगा तो देखते हैं कि सही है या फर नहीं मेरको अब पर वुट पैनल नहीं लगाने चाहिए तो इसको मैं हटा देता हूं मतलब इसी छोड़ देते इसके उपर पेंट मार देंगे या इसके ऊपर वुट पैनल लाने के ज़रूर नहीं है अजीब लग रहा है मतलब इस फ्लोर वाले होते है ना तो वाल पर गंदे लग र खराब पुरानी ही लग रही है हटा देते हैं उस बिल्डर को अपनी घर की वॉल टाइल वाइल सब कुछ एकदम नया चाहिए तो मैं उसके कोडिंग काम करना है मैं ज्यादा अपना दिमाग नहीं लगाना कि क्या अच्छा लग रहा क्या नहीं लग रहा उसने जो जो ची अच्छर कट पैटन्स ऑप्शन आ रहा है बट मैं चेंज नहीं कर पा रहा हूं तो ले लेते हैं इसे यहां पर इसे रख दिया है दगा कर देखते हैं कैसी लग रही है वह सभी तो भी बहुत सही दिखने लग गया पहले वाला थोड़ा पुराना लग रहा था यह पेंट करना है और उपर भी पेंट करना है यहां पर नए प्रिक्स लगाए थे तो इधर भी मुझे पेंट करना है अंदर बात्रूम है और बात्रूम ठीक है इधर पेंट उखड चुका है सारा ब्रिक्स नजर आ रहे हैं तो इधर पेंट करना है और यह क्या है यह गुला पर यार इतनी सार इतनी बड़ी बड़ी वोल है अगर मैं इसे पेंट करते रहूंगा एक जनम बीच जाएगा कुछ तरीका है क्या मैं इसको एक्स्टेंड कर सकता हूं वाव यह अभी जो पेंट है वह बहुत मस तरीके से हो जाएगा यह देखो बाई क्या स्पीड में पेंट होएगा रोलर खुल गया थोड़ा किसी गलत जगा पेंट ना हो जाए तो पेंट करने से पहले मुझे एक ध्यान रखना होगा कि एमा अचलर करेंगी कितने में मुझेरALK करने तकि इन सब जगाँ पर जाए ऐसे यह एक नीचे पुर गड़ बट़ जाए तक पंड़ कि committed to Gary मières कर ना जशैंट थोड़ा बूख भाट इतर वह वाली पूर भी और चल्य रुद बस्त पजया अब मुझे यह नहीं पता चलता है roller वाला सीन इसमें मैंने नीचे रीड कर रहा है यहां पर दिखा रहा है 470 squares में ने कर दिया बट अभी बहुत सारा area बचा है जो कि मेरे को लग रहा है कि यह है तो ठीक है यहां भी करते हैं यार सची में अपना पेंट दो मिनट का काम है अभी अभी सारा खतम हो जाएगा बस एरिया सिलेक्ट करो रोलर को बढ़ा गरो और पेंट मारो कोई सीन नी चलो भाई खतम हो गया पेंट इस वाल का भी और अभी भी इसके अंदर दिखा रहा है कि 724 ही हुआ है 859 अरे कर तो दिया पूरा पेंट यह किचन का तो अलग है ना किचन का अलग काउंट होगा अच्छा यह देखो यह उपर यहां पर अभी बचा हुआ है कर ना वहां भी ध्यान दिया ही नहीं मैंने पर पूरा पेंट ही उतरा पड़ा है वा ठीक है फुल स्क्वेर है तो दो-दो सेकिन में दोनों घर दूँ जो पैनल में टूटे पड़े तो मैंने सारे नहीं लगा दिये देखते हैं कुन से कह रहा है फिलाल अभी यहां पर पेंट करना है इसको बस टारेक करते हैं चलो भाई यह वाल भी पेंट हो गया एकदम मस्त अभी नहीं चीज नोटेस करें कि यह साइड है इसमें पुरान अभी ऐसा दिख रहा है पहले ऐसा दिख रहा था भी ग्रेस पर कर दो को सही दिखेंगा अट लिस्ट फिनिशिंग आएगी चिंदी काम नहीं होगा बढ़ वाई फ्लोर तो बहुत फैंट हो चुका है इस तरफ इस तरफ रहंगा है यह इस तरफ ड gef मार आता हूं इस तरफ रहिए क्राएट पर रहेते हैं यह वाला पर चारीत करी और पर पींट बढ़ा अभी ऐसा दिखा रहा है कि सारा काम हो चुका है क्योंकि काम बचा है बहुत वैसे हर पहले तो मैंने यह कहा था कि पहले हम लोग अपने घर का पूरा करेंगे जितने डामेजस सब को रिपेर रिपेर करके पेंट विंट कर लेंगे अच्छे से उसके बात फरनीचर लाके घर कंप्लीट कर देंगे लेकिन अभी उपर वाला फ्लोर भचा हुआ है पर मेरा मन कर रहा है कि नीचे वाले फ्लोर का फरनीचर ले आते हैं इतना करेंगे टो स्टार करें द्रॉइंग रूम से यहां पर मुझे सज़ेस्ट कर रहा है मेरे को एक सोफा लेना है एक काबिनेट लेना है टीवी लेना है वह पर बहुत सारा मुझे समझ नहीं आरा कि इतना सारा इटम मैं से काँ फिट करूंगा बटीगा अभी अलिका है तो सबसे पहले मैं ले रहा हो यह TV cabinet यह Black color का है और नीचे से white है जो कि theme अच्छी है मैं इसको change भी कर सकता हूं यह glossy base है तो मैं ऐसे फोड़ा wooden कर सकता हूं flagged कर सकता हूं थोड़ा matte look में हो जाए गए हाई यह यह जादा अच्छा लग रहा है वाई तो दूसरे में टीवी लगा सकता हूं पर दोनों साइड विंडो है तो बंदा बैटेगा तो विंडो व्यू थोड़ी लेगा टीवी एकदम सेपरेट होना चाहिए तो इसको मैं लगाने वाला हूं इस वॉल के साथ में और अभी इसके उपर लाके रखते हैं टीवी ओ वाव टीवी के अपने पास option है मैं वाइट कलर का भी ले सकता हूं ब्राउन है क्या में को नहीं नहीं वाइट ठीक लगे रहा यह देखो पीछे से वाइट है अच्छा लग रहा है बाई महंगा टीवी लग रहा है ब्लाक तो और जगई होते वाई थोड़ा सा वाइट टीवी अलग लु के ऐसा है ब्लाक कर दो सोफा सोफा होना श मॉर्ष ऑ या फिर थोड़ा सा इस टाइप का ब्राउं ठोड़ा गरते हैं इस पर जो शेट अ अच्छा लग रहा था धोड़ा थोड़ा बड़े साइस का और यह नो पर टीवी यह रहा सोफा अभी मेर को एक लेना है रेडियेटर रेडियेटर को सोफे के पीछे लगा सकता हूंगा दिखेगा निया तो ठीक रहेगा मतलब इतना अच्छा लुक नहीं देता है यह यहां पर ठीक है तो एक रेडियेटर मैंने इधर लगा दिया मुझे दो परचे में को मिल चुका है कलर उसका ग्रे लाइट ग्रे चलते हैं यह चीज़ ब्लाक कर देता हूं जो सेकंडरी कलर रहा है इस एकदम ग्रे यह वाला हुगया अब इसके फर का भी कलर चेंज कर सकते हैं देख रहे हो वाई कार्पेट कैसा था तुम्हारे भाई ने कैसा बना दि इधर या फिर नहीं एक्स्टा करीद लेंगे वाई अपने बजट का सीन है तो उसने जितने पैसे दिया में उतने काई काम करना चाहिए पर मेरा मन कर रहा है थोड़ा अच्छा करें कोई बात नहीं कर देते हैं क्या पता एक्स्टा पैसे बात में देते हैं तो यह टर में ही लगाता हूं आब शिरे मैं कोड थीजर को एख खारीजनी है और तीनों चेर को एक लगाते हैं ऐसे बिसरा लगाते हैं इस से कॉर्नर में जए रहा है यह पर faft तीनों चेर यह एंपर लगाता है यां अधरAR फ्सक्ता और तो आप घ्टर दो यहां क्वार्ट अच्छा भी हुए गया यह तो अधर आ गया यह बैक साइड वो रसन तोड़ी देर में संसेट होने वाला अंधेरा हो जाएगा और अचानक से यह में अंधेरा क्यों रहा है मैं टॉर्च जला के बैठा हूँ इसमें एक ऑप्शन है मैंने भी देखा था यह एलेक्टरसिटी बटो वर्क करेगा हाँ तो ग्राउंड फ्लोर काफी अच्छे से बन चुका है और अभी और यहां क्या करना है और क्रीदना है एक मुझे यह एसन टेबल खरीदना है इसको मैं कहां लगाँगा भाई इसको का सामने लगा दूग है सोफिक है यह यही होनी चीए ठीक है यह यह बड़ा कैबिनेट है बुक्स के लिए यह तो मेरे साबसे में ड्रॉइंग रूम में इधर होना चाहिए टीवी के साथ पॉफेक्ट स्पेस है इसको लगाने का तो यहां पर लगा देता हूं और यह कैबिनेट मुझे और लेना है यह कैबिनेट भी टीवी के उपर कर स थी में में सबसे में ब्लाक और थीम पर जाना चाहिए क्योंकि काफी मॉडन लगेगा अंदर से घर यह लगा सिंग इधर अभी सिंग के लिए मुझे दो काबिनेट लेने उसके साइड में तो इसको भी से मुझे थीम का लेकर आते है और यह लगाते है यहां पर नहीं सिं में इस ले रख का यह इस ब्टन को कर देता हूं यह ब्टन से चले मुझे क्चिन दुबारा को ऑब अच्य नहीं देना अभी अब यह साइड बहुत अंध्या हो कि बाहरा हो गया सूरज घू तो मूण आ रहा है संसे उदर हुआ है वह वाई संद नीचे जा रहा है और एक तरफ से वह मूण उपडर आ चलो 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 नेक्स नेक्स वक्त तो अभी एक और के लगाना जो कि फ्लोर पर ही लगेगा तो इसको लगाते इधर उसके साइड में खाएगा अवन गलत ले तो अब बचें सारे हैंगिंग क्याबिनेट और एक है यह कहां रखना है वेट यह भी इधर ही आजाएगा अगर थोड़ा सा स्पेस है तो अचा नहीं मैंने यह बटन लगा जिया था तो अब इधर इसे अटाना बड़ेगा बटन को बटन अभी इधर कर सकता हूं मैं सही है अब इधर अब इधर बुकेस चलो टीवी के अगल बगल बुक्स इधर कितना सारा समान लगवारा भाई वो बंदा इस घर में वैसे नहीं यह बहुत जाता है इतना समान तो इक घर में होता ही है मैं पहली भार लगा रहा हूं इसलिए दो फील हो रहा है ओके तो सब हो गया एक लास्ट एक याबिनेट बचा था जो कि मैं फ्रिज के ओपर फिट कर सकता हूं बढ़िया अभी पूरा किचन बहुत ही क्लासी लग रहा है पर एक सेकिंड वेट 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 लगे पड़े पड़े जिससे थोड़ी गंदी लुखा रहे थे बठाव अभी इंदर से बहुत अच्छा लगने वाला अपना किचन किचन हो चुका है ड्राइंग रूम हो चुका है अब बुक्स वगरा उसका रखने का गाम है मेरे पास थोड़ी बहुत बुक पड़ी थी मैं यहां रख देता हूं चलो फाइनली ग्राउंड फ्लोर कंप्लीट हुआ अब बचा है ग्राउंड फ्लोर का बात्रूम किचनेट में कपड़े रखने का किधर लगा हूं इसे कॉर्णर में लगाएंगे से अब यहां पर बचाए रडियाटर राक यह इसके उपर ही लगाएता हूं लास्ट में बचाए एक बाइड बलीनो यह भी इसके साथ में होना चाहिए बैसे मुझे पहले पता नहीं था आशके एक किसले होता है बट रिसेंटली में योरप गया तो में पता चल गया आप में से बहुत लोग को पता हो गगा पट मुझे रीसेंटली पता चल यह एसे दो क्यों और बात्रूम में आच लो भाई सब हो गया है अभी अभी चलते हैं ऊपर वाले फ्लोर पर बाइव सब नहीं हुआ यह भाहर वाला एरिया रह गया तो यहां पर भी वह चीज़े लेनी है पहला है शू बॉक्स शू बॉक्स लेकर एक सगेंड येस शू बॉक्स को लगाते हैं यहां ताकि जैसी कोई बंदा घर में आए अपने जूते यहीं से उतारे बाहर जा रहा तो जूते और ने बोला हुए लगाने के लिए जिसके उपर यह वाला फ्लार जाएगा लास चीज है क्लॉक्स वह भी हम लेंगे अपनी थीम की यह तो रोलेक्स स्टाइल लग रहे है यह वाली लेते ऑप्शन है मैं इसे यहां लगा दू यहां भी लगा सकता हूं घर के में डोर में यहां होना चीज है यहां पर ताकि कोई बंदा कर सीडी से नीचे आ रहा रहा है तब भी टाइम देख लें अंदर घुस्ते यह तब भी नाइम देख लें सही है चलो भाई अभी यह वाला एकदम मस्त हो चुका है अफ़ट अफट अफट से चलते हैं उपर और उपर वाल काम यहां पर दिखा रहा है में दो विंडो चाहिए और विंडो के लोग थीम भी चेंज कर सकते हैं यहां पर ओ वाव शेटर से लगाने नहीं लगाने में सबसे ग्लास ठीक है क्योंकि बार का व्यू बहुत अच्छा है काउंटर टॉप ले लेते हैं बार टाइप बार य दोनों विंडो में यहां पर लगा दिया जो कि अंदर से भी बहुत पहले दिख रहे हैं बाहर से भी एच्छी दिख रहे हैं नेक्स्ट हमें चाहिए होगा एक बैड की थीम अच्छी है यह वाली ब्लैंकेट सम्मस्त लग रहा है पर मैं को सोचना है होगा कि बैड में लगाते हैं इधर अभी मस दिखेगा यहां पर लैंप आ जाएगा ना तो भाई जो लाइट आएगी वह बहुत सही लगेगी और दिन के टाइम पर तो वैसे हैं सनलाइट आनी है मतलब थोड़ा अंधेरा हो रहा है इसलिए कह रहा हूं बाकि यहां पर एक क्याबिनेट सा जो इसके साइड में लगेंगे मैं टॉर्च जला लेता हूं बाई ताकि थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिखे इधर उपर आले रूम में बहुत अंधेरा हो रहा है अभी सब दिख रहा है तो अभी यह होगा अपना बेड चुकि मैंने यहां ना लगा कि यहां लगा दिया और अभी मेंको एक लेना है लेम्प को लगाते है इस कोने में और मेंको एक डेस्क लेना है वरकिंग के लिए यह बाई कर लेते हैं और इसको भी साइड में लगाता हूंगा सही देखे गए यहां पर ही लगाते हैं से और एक चेर लेनी है चेर घुमा के लगांगे इधर तो लांके उस थोड़े नियावक टान में लांसित के लांके साइड मैं इस ताइड में केडा हैं लाइन के लाइक लाइन व्यात लात्न हो गा उसके साइड मेत पिर लां रहानी जो उसको साइड में गठाणानी मुझे लगे इदिया यूर powered में से मेरा मैंने चूज कर रहा है इसमें भी थीम है कलर की बहुत सारी कि थोड़ी क्लासी है इसको लेते हैं वैसे तो मेरा मन था कि इसके नीचे लगा हूं बट जगा नहीं है क्योंकि हट टाइप है ना यह थोड़ा तो जो इसकी रूफ हो थोड़ी ऐसे एंगुलर है तो इसके नीचे आएगी नहीं बाकि एक बड़ा सोफा लेना है इसको भी यलो भी मस दिख रहा है बट बलाक होता है तो इसको यहां पे लेके लगाते हैं तो इसके लिए पूरे मूव करना है थोड़ा सा लेफ्ट यह बाले चेर पीछे करते हैं वरक स्टेशन होगा थोड़ा अंदर देखो भाई अभी से ही थोड़ी-थोड़ी सनलाइट आना शुरू हो गई है तो कलर कितने चेंज हो रहे हैं यहां पर अपने बेड के बगल में सारे प्लांट रहेंगे चार टाइप के मुझे रखने के लिए बोले हैं एक रहेगा यह पिंक वाला एक यह भी पिं नमें रहे हैं वह यहीन फित अगया ठीक है तो कि मैंको एक लांट भर टो इसको यहां वाइट रागा देता हूंS कि मारे में कांप बाएक चेह बार बाकि में चाहित क्लर वायट पक्र रहते हैं इस तरफ यह बड़ कर लेता है मेंड हैं इसा कंडर में ऑला पर इस contingent यह तो इसको यहां लगाते हैं वाई क्या बढ़िया इंटिरियर बनता जा रहा है एक है कैंडल कैंडल बेड़ के साइड में रख देता हूं लास बचा एक मुझे प्लांट रखना है कोई बहुत एक्सपेंसिव सा लग रहा है सोचनों से स्टेर्स पे बढ़ जगा नहीं है यह अब लास बचे है के क्लॉक का भी कलर करते हैं ब्लाक और वाइट इसको लगाएंगे इधर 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 यहां ची लग रही है यह फिर यह तो बहुत उचा हो रहा है इधर ठीक है यहां सही है बैट से अपना दिखते रहेगा ना सोते ही उटेंगे पता चलेगा कितने बच ब्रिक्स भी लगाने होंगे यहां यह देखो यहां पर थोड़ी बहुत इंटे टूटी है उसके लिए ब्रिक्स लगेंगे अब ले देता हूं पेंट ब्रॉश और जितने हैं मैं मुझे पेंट करना है सिलेक करके काम चुरू करते हैं चलो हई तो पेंट भी हो चुका है और उपर अला फ्लोर पूरा कंप्रीट हो गया बट इस तार्स तो दिख रहे हैं वो शायद अभी भी पूरे नहीं है तास तो सारे हो गए अच्छा अंदर का बात्रूम वात्रूम यह सब कुछ बचा हुआ है वही मैं कहूं यार यह स्टार्स तीनों लेकर जाओंगा मैं बात्रूम में सबसे पहले आएगा बात्रूम लगा दिया साथ में मुझे लगाना है एक काबिनेट यह रख देते हैं यहां जगह है इतना बड़ा रखने की ज़रोत नहीं है इधर यह रूम बना ही उसलिए तो यहां रखते हैं से और यह है अपना लॉंजी बास्केट इ बड़िया चल वाई सारा काम होगे इतर का इन स्तार अभी में को पूरा वपर धाइज स्तार मिल चुके है पर जहां तक है मैं ने उपर आले फिरो का सारा काम कर दिया है अब चलते हैं नीचे शायाद नीचे कुछ ना कुछ मिस हो गया है इधर भी क्लीन है सब कुछ तो हो ना वह नॉर्मल वाली नहीं रहेगी यार यह तो बैंड बच गी मैंने सब रखती आ था इसको हटा सकता हूं कि मैं है इस इस सारा हट जाएगा समान भी रहेगा ठीक है ज्यादा मेहनत वाला काम नहीं है पर थोड़ा सा है वही मैं कहूं यार इतनी देर से आ रहे हैं यह लेना है बाइ करते हैं और यहां पे रखता हूं इसे उठाके लगाते हैं अब की वाली चलेगी ना पता नहीं यहां पर बढ़ रहे है यह बढ़ तो रहा है पर इसके निदर जो मुझे चाहिए वह एक्सट दिक क्या रहा है मिल यह समिन नहा है चलो भी ठीक है मैं बस करना था पेंट हो गया दर गलती से थोड़ा पेंट अपने वास बचा हुए पहले का इसे यहां लगा देता हूं अभी भी तीन स्टार कंप्लीट नहीं हुए है बढ़ हमें मिल चुके हैं कि जो जो चीजे जैसे ऐसे हटाई थी मैं उसे वापिस लगाता हूं एक यहां एक ब्लॉक उपर मूव करा था क्योंकि टाइल लगानी थी अभी पहले जैसा एक दम मैंने कर दिया है कोई भी काम नहीं बचा है स्टार सारे नहीं मिले क्या पता इसकी गंदगी की वज़े से सारे समवन भेच देते हैं जो हमारे काम का नहीं है अच्छा नहीं बाहर की सा मैं की सारा सी नहीं दर क्या-कै एंud interpretatum सारा इसके ने भी पाघ़हार है यह उन्हां बिख चाहर है और यह को उष्चिजए उन मुली हमें बचाटर यह बकर सकता है यह सब कभार भी पतिया है एक ट्रंक गई भूर हम जाते है यह विख जाएगा‌ग झाहें यह पतियां अच्छा यह हैं क्या पतियां यह बिकेंगी भाई नाइस इसके पैसे मिलने हैं ओ भाई साब यह सब देखो बैक साइड पर ऐसे लग रहा है कोई खून से लिखके गया है अच्छाल में तो इस प्रेय है वैसे बुछ पता नहीं है चलो भाई ठीक है यह तो क्लीन कर दिया यह जो पैनल से यह भी मेरे को ठीक करने बढ़ेंगे अभी तो मैं इसे एक दम साफ करता हूँ चलता हूँ एक ही बार में टाइल्स करीद के यहां भी लगा दूँ यह ठीक हो जाएगा यह देखो यहां पर भी कितना सारा कपार्ड बची है जो मुझे बेचनी हैं वाकी सारा कुड़ा मैंने साफ कर दिया है कहां पर देख लिख रहा है लीफ अच्छा यह उपर है एक यह उपर एक एरी एक और कहीं पर बची वह बाकी सारी हमने क्लीन कर दिया अच्छा यह बची लास्ट ठीक है बगए चलो अब हमें कु अगला दिन भी लग जाएगा कि इतना काम है ये भी साफ हो गया है सब अब बस नया वाला में कोई वूड खरीज़ना है सब बस यहां पर लगानिया इस तरफ हो गया शुदी फट्ट से लगा ज्ता हम बहुत पहस्ठ हो गया व estar। energy बिलकुब बीचीज लगाने में उसको हटाने में इसमें क्लीन करने में सबसे आधा टाइम जाता बाकि उसे दुबारा लगाने में तो कुछ ही सेकेंड लगते हैं बस यहां पर एक दो स्टेन है वो क्लियर करने काम हो जाएगा एक हो गया एक और है कहीं पूरे घर में अच्छा नहीं हो गया दो थे पूरे भाई तीनो स्टा पूरा का पूरा रेनोवेट करती है वैसे बाहर से तो कुछ ऐसे एक्स्टा अलग से लुक नहीं आई है बड़ा मैं जितना काम करने के लिए बोला था मैंने सारा कर दिया पर एक चीज मेरे को भी दिख गई है पता नहीं क्यों मेरी नजर खराब जगा पड़ जा रहे है अब भी नूटिस कर रहा है अब कुछ में छोड़ कर आ गया उपर एक से को करूं भी गैसे मेरे पास यह वाला पेंट है क्या चलो नहीं भी आता कोई दिक्कत वाली बात नहीं बाहर भी नहीं रुख जाओने लेता हूं या पेंट लेता है या यह यह एक्जाक्त तो नही रहें अमें में पता रहें कोन सा पेंट हो रह खर च्रावा नहीं ले लेक्गा भी यहाइं भाला पेंट और यह गर नहीं हो रहीं और फ्लाय वडे नहीं और वुड टैक्सिच्चर है चलो कोई प्थर ना भी अनुकर करने वालों काम यह सुर लेइं च concurrent hardness क्याओं इस प्र बताना है कि तुम्हारे भाई की थोड़ी इंटीगर डिसाइनिंग अच्छी है घटिया है दस में से 5-6-7-8-9-10-11-12-13 जितने तुम्हें नंबर लगे दे देना बाकि हाँ चैनल पर अगर आप लोग नहीं हो तो नीचे प्यार से सब्सक्राइब को बटन आ रहा है उससे जाके जरूर से दबा दो कि इस टाइप की बहुत मसमस गेमप्ले वीडियो जाने वाली है बाकि मैं आप लोगों मिलूंगा नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई